नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो Huawei P40 Series जीसे जाना जाता है इसके कैमेरा पार्फरमेंस के लिए क्योंकि DxSmart के जो टॉप फोर स्मार्प्रण बोच सभी के सभी Huawei P40 Series के अंदर है लेकिन उसका प्राइस बहुत ही फ्लैक्शिब लेवल काई तो इसलिए आप Huawei आपने P40 के एक लाइटर वर्षन लाने बाला है लेकिन जो P40 Lite अल्रेडी पहले लाँच हो चुका है कीरिन 810 के साथ लेकिन आप Huawei P40 Lite 5G Edition लाँच करने बाला है और इसका बहुत ज्यादा उमीद देखिए इंडिया में भी ज़रूर लाँच होगा इसका डिजाइन होने वाला है जो exactly Huawei P40 था इसमें होगा 6.5 इंच Full HD Plus LCD डिस्प्ले कोई OLED, AMOLED, Super AMOLED नहीं होगा इसका प्रोसेसर होने वाला है किरिन 820 जो के एक 7 nm प्रोसेसर है और इसका प्रोसेसिंग पावर Snapdragon 765G से भी जयाता है अगर इसके camera की बात करें तो इसमें 64, 8, 2 और 2MP का back camera और 60MP का front camera है यह जो front camera यह एक पांचुल डिस्प्ले के जरीए होगा यह बादा smartphone एक 5G smartphone होगा लेकिन जो पिछले बाला Huawei P40 Lite वो एक 4G smartphone था क्योंकि उसमें इस्तेमाल हुआ था Kirin 810 अगर इसके battery के बात के तो इसमें होगा 4000 एमेज battery with 40W fast charge इसमें USB Type-C होगा 3.5 mm jack होगा और connectivity के सारी feature इसमें होगा एस smartphone टोटल तीन कलर में available होगा silver, black और green इसमें EMEY10 with Android 10 के साथ आएगा लेकिन इसमें Google Play service नहीं होगा उसके बदले में इधार होगा Huawei app gallery और एस smartphone launch होने के बहुत ज्यादा उमीदे जून माइने के आसपास और एस smartphone जब इंडिया में launch होगा तब इसका price हो सकता है 20,000 रूपए के आसपास क्यूंकि अल्रेडी 15,000 रूपए में Kirin 810 बाला smartphone आज ही इंडिया में launch होचुका है आज का वीडियो ही तक उमीदे यह leaked और exclusive information आपको पसंद है होगा फ्रीचर में अगर आप आणाशी exclusive information लेना चाहते तो ग्रेजवल चैनल को subscribe करना बिल्कुली मेंद भूलिएगा तो मिलते अगले वीडियो बे तब तक stay tuned and always remember think positive, be positive, thank you